हेलो एवरीवन, तो आज हम डेट टाइम क्लास के बारे में ही बात करते हैं। तो क्विकली हम अपने डेट टाइम क्लास को डिफाइन कर लेते हैं। तो अगर आपने पुराना वीडियो नहीं देखा है तो डेट टाइम मॉड्यूल के नाम की तरह ही एक डेट टाइम क्लास को भी इंपोर्ट कराता है, जहाँ पे आप डेट और टाइम के फंक्शंस को प्ले कर सकते हैं। और सबसे पहले हम करंट डेट को प्रिंट करके देख लेते हैं। तो just put some documentation and date time dot now will be your friend. और अगर हम अभी इसको ऐसे चला के देखते हैं तो हमें कुछ भी रिजल्ट नहीं मिलेगा स्क्रीन पे। तो ऑब्वियसली मुझे इसको प्रिंट कराना है, तो मैं इसको प्रिंट फंक्शन के अंदर इनक्लोज कर देता हूँ एंड बिंगो। तो हमारे पास एक कॉम्बिनेशन है जहाँ पे डेट भी है हमारे पास, हाइफन सेपरेटेड, और एक टाइम भी है, and that too is in milliseconds और माइक्रोसेकेंड्स। नाउ इसको एक और तरीके से भी आप यूज़ कर सकते हैं, प्ले अराउंड कर सकते हैं। मैं इसको डायरेक्ट प्रिंट ना करा के मैं इस डेट टाइम फंक्शन को या क्लास को बेसिकली पहले एक वेरिएबल में पास करा देता हूँ और उसके बाद मैं इस वेरिएबल को प्रिंट करा लेता हूँ। And now we execute that, तो हमें सिमिलर रिजल्ट मिलेगा यहाँ पे। सिमिलर मैनर में आ, मैं करंट यूटीसी के डेट और टाइम को भी कर सकता हूँ, जहाँ पे टाइम जोन इन्फो भी मेरे को मिलती है, तो मैं उसको भी ट्राई कर लेता हूँ। तो इस वेरिएबल को नाम दे देते हैं डी यू, जो कि डेट इन यूटीसी बता रहा है। नाउ क्लास का जो एट्रीब्यूट होगा वो इस बार मेरा यूटीसी नाउ होगा रादर देन now, and हम इसको प्रिंट कराते हैं, एग्जीक्यूट it. तो आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे जो डेट टाइम आ रहा है उसमें आपको five hours and thirty minutes approximately जो भी यूटीसी डिफरेंस चल रहा है आपकी करंट लोकल क्लॉक या जो आईएसटी में है उसके अकॉर्डिंग डिफरेंस देखने को मिलेगा। नाउ हम छोटे छोटे एट्रीब्यूट्स को रिट्रीव करके देखते हैं डेट टाइम के, जैसे हमने पीछे अभी डेट क्लास के संग देखे थे। तो अभी मैंने अपने आ, मेरे variable date time dot now current time जो है, करंट डेट टाइम मेरा डी वेरिएबल के अंदर ही है, तो हम क्विकली इसके एट्रीब्यूट्स को प्रिंट कर लेते हैं। Now it's up to you आप कैसे करना चाहते हैं। मैं एक सिंपल मैनर में मल्टीपल प्रिंट कमांड के संग यहाँ पे मेरा कंप्लीट करंट डेट टाइम दिखा देगा। Now attribute year पास करना है तो मैं डी डॉट ईयर ले लूंगा, जो भी मेरा वेरिएबल था उसके accordingly, then month day hour seconds. तो हम इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं किस तरह से रिजल्ट मिलता है हमको। तो आप नोटिस करेंगे कि एग्जैक्टली जो चीज़ हमको चाहिए थी वो फिल्टर्स या वो वैल्यूज को हमने रिट्रीव कर लिया फ्रॉम the class.
नाउ एक करंट या फिर मैं हम कहेंगे कस्टम डेट टाइम का भी हम एक कंटेक्स्ट बना सकते हैं या इंस्टेंस बना सकते हैं यहाँ पे अपने लिए। तो एक रफ डेट टाइम ले लेते हैं, कोई भी रैंडम डेट टाइम, तो हम उसको नाम दे देते हैं डी आर वेरिएबल को और इसको हम पास करा देते हैं एक कस्टम डेट टाइम को अपने अकॉर्डिंगली और इसको प्रिंट करा के देख लेते हैं कि क्या आंसर मेरे को मिलता है। तो यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि डेट इज़ फाइन बट हमने कोई टाइम पैरामीटर पास नहीं किया, इसलिए it took as zero zero. Now again हम इसी चीज़ को थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं, जहाँ पे हम कुछ पैरामीटर और पास कर सकते हैं, मिनट, आवर और hour, minute, seconds and milliseconds के। तो हम इसी में एडिट कर लेते हैं थोड़ा सा। हम इसको आर दे देते हैं और वन मिनट दे देते हैं फिफ्टी फिफ्थ, सेकेंड दे देते हैं फिफ्टी एट्थ एंड मिली सेकेंड में जो वैल्यू है वो हम इसको फॉर एग्जाम्पल सिक्स जीरो जीरो एट दे देते हैं। नाउ हम इसको प्रिंट करके देखते हैं हमें क्या आंसर मिलता है। तो यहाँ पे आप नोटिस करेंगे जो आपकी कस्टम डेट थी ना उसमें एक टाइम भी पॉपुलेट हो चुका है with millisecond value. Now हम एक चीज़ आपने देखी थी तो हम पोजिक्स टाइम स्टैम्प के अकॉर्डिंग भी लोकल डेट और टाइम को रिटर्न कराते हैं। अगर आपको ये पॉइंट समझ में नहीं आया, सिंपली मीन्स कि किसी ने पोजिक्स में आपको एक डेट टाइम दे रखा है, उसका एक्चुअल कन्वर्जन डेट टाइम में क्या आएगा, वो चीज़ क्या होगी। तो यहाँ पे हमारे पास एक पैरामीटर होता है फ्रॉम टाइम स्टैम्प, तो हम इसको क्विकली यूज कर लेते हैं date time dot from time stamp. Obviously हम यहाँ पे सारे पैरामीटर्स को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, तो आई वुड सजेस्ट कि आप पाइथन का ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन ज़रूर रेफर करें फॉर कंप्लीट डिटेल्स। और इसको यहीं पे हम प्रिंट भी करा लेते हैं rather than passing to a variable. You would notice कि ये पोजिक्स वैल्यू एक्चुअल में एक टाइम को डिनोट करती है जो कि थोड़ा फ्यूचर में है। मे बी हम इस वैल्यू को कम करके देखते हैं तो ये पोजिक्स वैल्यू कुछ और आंसर देगी। तो यहाँ पे एक वैल्यू आपके पास पास्ट डेट की आ गई, तो अकॉर्डिंगली एक पोजिक्स से भी आप कन्वर्ट कर सकते हैं और करंट डेट और टाइम को रिट्रीव कर सकते हैं। तो इस चैप्टर में एक्चुअल में इतना ही, और हम नेक्स्ट चैप्टर में विद न्यू लैब मिलेंगे। तब तक के लिए thank you very much, have a nice day, bye bye.